स्वागत है फिर से आज की इस वीडियो में, और आज हम सीखने जा रहे हैं कि coreldraw में हम पेन ड्राइव का मॉकअप डिजाइन कैसे तैयार करेंगे। तो आइए हम इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। coreldraw की एक फाइल हमने यहाँ पर ओपन कर ली है और डॉक्यूमेंट में यूज होने वाले टेक्स्ट और लोगो हमने यहाँ पे इंसर्ट करके रख लिया है। सबसे पहले हम रेक्टेंगल टूल में जाएंगे और एक रेक्टेंगल यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। उसकी साइज हम 4 इंच ऑब्लिक 1.6 इंच रखेंगे। अब दोबारा हम एक रेक्टेंगल तैयार करेंगे और उसकी साइज 2.113 और हाइट 0.566 यहाँ पर रख दे रहे हैं और इस गाइडलाइन के सहारे उस बॉक्स को हम यहाँ पे सेट कर दे रहे हैं। ये हमारा कुछ इस तरह का लेआउट यहाँ पे बन रहा। बीच के रेक्टेंगल को हम कलर यहाँ पे ब्लैक कर दे रहे हैं। अब इसमें हम जो लोगो है, कंपनी का लोगो और कंपनी का नेम इसी बॉक्स में डिजाइन करेंगे। 64 GB को हम 90 डिग्री पे मूव कराकर साइड में रख देंगे, उसका कलर भी वाइट कर देंगे। और पूरे रेक्टेंगल को भी हम ब्लैक करके कुछ इस तरह का डिजाइन यहाँ पे तैयार कर लेंगे और इसको हम फिर से एक्सपोर्ट करेंगे। जेपीजी फाइल में 300 डीपीआई पर ये फाइल हमारी एक्सपोर्ट हो गई। अब हम photoshop में जाएंगे। ये पेन ड्राइव का मॉकअप फाइल हम photoshop पे ओपन करेंगे। इस मॉकअप फाइल का लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन पार्ट में आपको दे चुके हैं, जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं और इसे यूज कर सकते हैं। ये जो ग्रे कलर का एरिया दिख रहा है, यहीं पर हम अपने डिजाइन को सेट करेंगे। लोगो का जो ऑप्शन है उस पर हम डबल क्लिक करेंगे, ये एक बॉक्स यहाँ पर ओपन हो जाएगा। हम अपने डिजाइन को ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे यहाँ पर और उसको पूरे एरिया में फैलाकर एडजस्ट कर देंगे। और प्लेस करने के बाद इस फाइल को क्लोज करते वक्त हम यस बटन पे क्लिक करना नहीं भूलेंगे। अब आप देख सकते हैं कि हमारे इस पेन ड्राइव का डिजाइन यहाँ पे बिल्कुल आ चुका है। तो दोस्तों, इस तरह से आप पेन ड्राइव का मॉकअप डिजाइन coreldraw में बना सकते हैं और उसके बाद उसका मॉकअप डिजाइन photoshop में सेट कर सकते हैं। तो एक नए वीडियो के साथ हम फिर मिलते हैं। Take care, bye bye.